Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, triple seven soul tarot में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं, अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो आज थोड़ा सा गला मेरा बैठा हुआ है, इसलिए आवाज़ ऐसी ही आएगी, तो थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना आज आवाज़ के साथ। हो सकता है थोड़ा धीरे भी बोलूँ मैं, ठीक है। अभी तो फ़िलहाल ऐसा ही है गला, मैं थोड़ा सा नमक वाला गर्म पानी पीऊँगी तो हो सकता है ठीक हो जाए। तो मे बी जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें थोड़ी आवाज़ ठीक आए, लेकिन अभी तो आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। ओके, तो अभी मैं डेली गाइडेंस के साथ आ गई हूँ और पता लगाऊंगी आज का दिन आपका कैसा जाएगा। आज के दिन आपकी लव लाइफ, आपका करियर, हेल्थ, मूड आज कैसा रहेगा और डिवाइन आपको क्या बताएंगे आज के दिन के लिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देखते हैं क्या आता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक कार्ड आ गया है लव लाइफ के लिए, हेरोफेंट का कार्ड है। Okay, we have two of cups for your mood and judgement for your career and we have magician for your health. Three major arcanas आए हैं अभी रीडिंग में और देखो बॉटम द डेक से है टेन ऑफ पेंटिकल्स। ओके, कुछ के लिए गाइज um, पता नहीं क्यों ऐसे कार्ड्स आ रहे हैं आजकल शादी वादी के, तो हो सकता है कि आज कमिटमेंट मिल जाए कुछ को, शादी का प्रपोजल आ जाए आपके पास, ठीक है, ऐसा मैं देख पा रही हूँ क्योंकि यहाँ से ten of cup, ten of pentacles and the hierophant का मतलब होता है वेडिंग प्रपोजल या फिर सीरियस कमिटमेंट मे बी आपको मिल जाए आज, ठीक है। शादी वगैरह के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई हैं आज। हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों की सच में ही शादी की प्रपोजल आ जाए और आपका शादी का जो फंक्शंस वगैरह होते हैं वो स्टार्ट हो जाएं आने वाले टाइम में, क्योंकि टेन ऑफ पेंटिकल्स मुझे कमिटमेंट बता रहा है, मैरिज बता रहा है, ठीक है, एक हैप्पी वेल्दी लाइफ बता रहा है। यस, तो ये चांसेस हैं आज के दिन कुछ के पार्टनर हो सकता है कमिटमेंट दे दें या फिर ये प्रपोजल घर के वालों की तरफ से भी आ सकते हैं। टेन क्योंकि एक फैमिली रिलेटेड नंबर भी है, तो हो सकता है कि ये फैमिली की तरफ से प्रपोजल हो, हो सकता है आप ही जिसका वेट कर रहे हो वही आपको प्रपोज कर दे, ठीक है।
आज आपका जो मूड है ना उसमें टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। इट मीन्स काफ़ी सोचोगे, कॉन्टीन्यूसली कुछ ना कुछ सोचते रहोगे, कुछ ना कुछ प्लान करते रहोगे, कुछ ना कुछ नए आइडियाज़ इंप्लीमेंट करोगे, देन आइडियाज़ क्रिएट करोगे, देन उस पर इम्प्लीमेंट करना स्टार्ट कर दोगे। काफ़ी क्रिएटिव माइंड है आज और काफ़ी चीज़ों के बारे में सोच समझ के आगे बढ़ने की कोशिश भी करोगे, ठीक है। तो आज काफ़ी ज़्यादा अपने माइंड का आप यूज़ करने वाले हैं, मीन्स नए आइडियाज़, ठीक है, नई स्ट्रैटेजी अपने वर्क के लिए कैसे क्या करना है, ठीक है, क्योंकि वर्क में जजमेंट का भी टाइम है। जजमेंट डेफिनेटली गाइस यहाँ पे डिवाइन आपके साथ है, आप जो भी काम करते हो uh, उसमें डिवाइन का सपोर्ट है और कहीं ना कहीं डिवाइन आपको बैलेंस बनाने में, आपकी लाइफ में बैलेंस बनाने में भी हेल्प कर रहे हैं। आज के दिन अगर वर्क के हिसाब से मैं देखूं तो दिन अच्छा है आपका, ठीक है। आज आप अच्छा काम करें, अच्छी आ, मन लगा के हंड्रेड परसेंट, ठीक है, अपने एफर्ट्स लगाएं काम में। हो सकता है कि आपको अच्छा रिजल्ट मिल जाए, अच्छी जजमेंट आज डिवाइन आपको दे दें, ठीक है। आ, इसी के साथ साथ गाइज ऐसा भी हो सकता है कि आप ऑनलाइन काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लोर करेंगे आज और कुछ ना कुछ नए आइडियाज़ वगैरह सोच, वहाँ से आपको काफ़ी हिंट मिल सकता है, ठीक है। वहाँ से कुछ ना कुछ आइडिया मिलेगा किस तरीके से स्टडी करनी है, किस तरीके से, मतलब कुछ ना कुछ एक्सप्लोर इंटरनेट पर करोगे तो आपको डेफिनेटली कुछ ना कुछ सोल्यूशन मिलेगा आज के दिन, ठीक है। ऐसा भी देख रही हूँ मैं। तो आपके वर्क के अकॉर्डिंग तो आज का दिन बहुत अच्छा है। और हेल्थ में अगर बात करूँ तो मैं मैजिशियन का कार्ड है, आपको अपनी हेल्थ को अच्छा रखने के लिए एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे। हो सकता है कि आप थोड़ा कम मैनिफेस्ट कर रहे हैं अपने हेल्थ को। हेल्थ को मैनिफेस्ट मीन्स आप थोड़ा योगा कीजिए, मॉर्निंग वॉक कीजिए, ठीक है, अपना लाइफस्टाइल हेल्दी बनाने की कोशिश कीजिए। ये आपको करना है क्योंकि मैजिशियन हमेशा वर्क करते रहते हैं, हार्ड वर्क करते हैं, मैनिफेस्ट करते हैं, ठीक है। तो आपको भी वही चीज़ अपने हेल्थ में करनी पड़ेगी। थोड़ा सा मेडिसिन वगैरह टाइम पर लो अगर मेडिसिन वगैरह आपकी चल रही है तो, ठीक है। चलिए अब यहाँ से देखते हैं एनर्जी और एकल से क्या आता है आपके लिए आज के दिन के लिए, देख लेते हैं। Adjacent possibilities, we have Goddess of the Moon, Door to Spirit, And door to value. Okay. Archangel Raphael bottom of the deck से हैं। ओके, आर्कएंजल राफेल का सपोर्ट है तो definitely guys heart chakra balance रहेगा, ज़्यादा इमोशनल नहीं होगे आज के दिन और अपना काम अच्छे से कर सकते हो और दिल और दिमाग में बैलेंस बना रहेगा आज, ठीक है। ज़्यादा कंफ्यूज आज के दिन होने की ज़रूरत नहीं है, किसी एक डायरेक्शन में आगे बढ़ो, ठीक है। एफर्ट्स लगाओ hundred percent and definitely goddess of the moon आपके साथ हैं तो आपके पास ब्लेसिंग्स हैं, सपोर्ट है, ठीक है। और गॉडेस ऑफ द मून जैसे आर्कएंजल राफेल आपके दिमाग और दिल के बीच में बैलेंस बनाएंगे, तो गॉडेस ऑफ द मून आपको पीस देने की कोशिश करेंगे आज के दिन, ठीक है। डोर टू स्पिरिट, ये जो दरवाज़ा है स्पिरिट ने खोल दिया है आपके लिए, आप उनसे जो भी क्वेश्चन पूछोगे डेफिनेटली आपको आंसर मिलेगा। तो अगर आप आज के दिन मेडिटेशन करते हैं और कोई भी क्वेश्चन जानने की कोशिश, आंसर जानने की कोशिश करते हैं, maybe you will get your answer. तो अगर आप चाहें तो मेडिटेशन भी कर सकते हैं। और देखो वर्क के हिसाब से आज का दिन बहुत अच्छा है। हो सकता है कि आज अर्निंग में थोड़ा सा इंक्रीमेंट हो जाए, आज के दिन आप थोड़ा एक्स्ट्रा अर्न कर लें, या फिर हो सकता है कि गाइस डेफिनेटली आप इतना अच्छा काम करने वाले हो कि आपकी सैलरी वगैरह बहुत अच्छी होगी और आप मनी अट्रैक्ट कर रहे हो अपनी लाइफ में। आज के दिन तो स्पेशली आप मनी अट्रैक्ट कर रहे हो। बाकी तो अगर काम आपका अच्छा चलेगा हर दिन की तरह तो डेफिनेटली ये मनी डिक्रीज़ नहीं होगी, ये इंक्रीमेंट ही होता रहेगा आपका, ठीक है। चलिए एडवाइस देखते हैं अभी क्या एडवाइस है आपके लिए, डिवाइन क्या बताएंगे आपको। ओके, तीन कार्ड एक साथ, ओह माय गॉड, चार कार्ड्स आए हैं। Balance in, believe in the impossible, balance spirituality and practicality, hold your vision and take time to breathe out. तो ये कुछ चार कार्ड्स आए हैं। देखिए definitely balance spirituality and practicality, ये बैलेंस इन दोनों लाइफ में होना ही चाहिए। आपकी, आपको स्पिरिचुअल लाइफ में और आपकी प्रैक्टिकल लाइफ में बैलेंस बनना चाहिए। ऐसा नहीं है कि बहुत स्पिरिचुअल हो रहे हो तो अपने काम करना छोड़ रहे हो, ज़्यादा ही मिरेकल्स वगैरह वगैरह में आप बिलीव करने लगे और काम करना बंद कर दिया, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। आपको काम भी करना है, साथ साथ भगवान पे विश्वास भी रखना है, ये दोनों ही कामों में बैलेंस होना चाहिए, ओके। और साथ ही साथ बिलीव करिए इम्पॉसिबल में। देखो जब आप सच्चे मन से कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हो, आप उसे मैनिफेस्ट इसीलिए ही कर पा रहे हो क्योंकि वो चीज़ें आपके लिए बनी हुई है, ठीक है। बस आपको उसे पाना है, उसे पाने के लिए आपको थोड़ा सा काम करना पड़ेगा।
तो अगर आपको लगता है ना कि मैं इस चीज़ को भूल भी नहीं पा रहा हूँ, ये जो भी ऑप्शन है इसको ड्रॉप भी नहीं कर पा रहे हैं, फिर चाहे ये लव लाइफ है या बिजनेस से रिलेटेड है या स्टडी है, ठीक है, और आपको बार बार आपकी डेस्टिनी, आपकी किस्मत बार बार आपको उसी डायरेक्शन में आगे बढ़ने के लिए कह रही है, तो इट मीन्स आपको अगर आपको आप, आप इन ना चाहकर भी अगर उस रास्ते पे जा रहे हो और आपका दिल कहता है कि नहीं ये तो नहीं हो पाएगा, तो ये गलत है। आपको बिलीव करना चाहिए इम्पॉसिबल पर और चलना चाहिए उस पाथ पर, ठीक है, क्योंकि डेस्टिनी आपसे चाहती है कि वो चीज़ आप करो और देन उसको पा लो आप, ठीक है। तो ये बातें हैं। जैसे कि अब बहुत सारे लोग हैं सोच रहे हैं कि चलो नहीं अब्रॉड नहीं जाना या फिर कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं परचेज करना, उस पर काम नहीं करना या फिर प्रॉपर्टी नहीं खरीदना, ठीक है। और कुछ लोगों का तो ये होता है कि बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगाते हैं, सपोज दैट इन्वेस्टमेंट करनी है, लाइक प्रॉपर्टी खरीदनी खरीदनी है, लेकिन नहीं खरीद पा रहे हैं, ठीक है। तो इसका मतलब है जो चाहकर भी नई चीज़ आ, मतलब कुछ चाह रहे हो आप और वो नहीं हो पा रहा है, मीन्स वो आपके लिए लिखा हुआ नहीं है, लेकिन किसी डायरेक्शन में गॉड आपको आगे भेज रहे हैं तो इट मीन्स वो आपके लिए है। और अगर आपका मन है उस पर चल, चलने का, लेकिन आपको घबराहट हो रही है कि पता नहीं ये चीज़ होगी या नहीं होगी, तो इसको घबराना नहीं है, ठीक है। बिलीव करना है इम्पॉसिबल में, क्योंकि आपका मन भी कहता है कि यस ये चीज़ पानी है और ये चीज़ हमें मिल जाएगी और डिवाइन भी आपको उस डायरेक्शन में आगे भेज रहे हैं। तो बस आप इम्पॉसिबल पर बिलीव कीजिए और पूरे तरीके से काम कीजिए अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स के साथ, ठीक है। और take time to breathe out, कि नेगेटिविटी, डिप्रेशन, ओवर थिंकिंग ये सब हटा दो, ठीक है। ब्रीथ, डीप ब्रीथ लो, रिलैक्स रहो और बिना टेंशन के अपने काम करो, ठीक है। अगर आपको कोई विजन्स आते हैं, आपको लगता है आपके इंट्यूशन बहुत ज़्यादा आपको गाइड कर रहे हैं, तो आप उस पर ट्रस्ट करो, ठीक है। ये चीज़ें हैं आपके लिए, ये एडवाइस है। इतना अगर आप करोगे तो डेफिनेटली बिना टेंशन के अपनी लाइफ में सक्सेस अचीव कर लोगे। Hilarion, divine healing, the Mariam, sacred vision, and we have Serapis Bey. Okay, एक कार्ड और लेते हैं। And Lady Portia, divine order, divine healing, divine order. Okay, तो यहाँ पर जो कार्ड्स हैं, हिलारियन आपसे कह रहे हैं डिवाइन हीलिंग के लिए, honour your sensitivity, retreat to recharge and heal, your light can support others. आपको अपनी सेंसिटिविटी को ऑनर देना है, अपने आप को रिचार्ज करना है, खुद को हील करना है, क्योंकि ये हीलिंग का ही टाइम है। आपकी जो लाइट है ना वो दूसरों को हेल्प कर सकती है, सपोर्ट कर सकती है। सो, अपने आपको जितना ज़्यादा आप ग्रो कर सको अपनी लाइफ में करते रहो, क्योंकि ये आपका हीलिंग का ही टाइम है। इसमें जितना ज़्यादा इनर वर्क करोगे उतना बेनिफिशियल होगा आपके लिए, ठीक है, और डिले भी ख़त्म होगा। सर एपिस भी आपसे कह रहे हैं move into your true self, अपने ट्रू सेल्फ को पहचानने की कोशिश करो। Rise above the darkness, the light is here. आप डार्कनेस से ऊपर आओगे, कैसे आओगे ऊपर? ऊपर अब आप सोच सोच कर तो नहीं आओगे, एक्शन लेकर आओगे, इनर वर्क करोगे अपना, नई नई चीज़ें ट्राई करोगे तो डेफिनेटली आप डार्कनेस से ऊपर उठोगे और आपको लाइट दिखेगी, ठीक है, जो आपके लिए बनी है। द मरियम आपसे कह रहे हैं choose choose to forgive in order to heal. दूसरों को माफ़ कर दो ही, खुद की हीलिंग के लिए, ठीक है, क्योंकि हेट मन में नहीं रखना, किसी के लिए बुरी भावना नहीं रख रखनी है, ठीक है। अगर किसी ने आपका बुरा भी चाहा है कोई बात नहीं, उनको माफ़ करके आगे बढ़ जाओ, उनसे फिर बात मत करना चाहे, लेकिन हेट मत रखो, ठीक है। Choose to forgive in order to heal, see the light in all, remember that love has no boundaries, ठीक है। प्यार की कोई बाउंड्रीज नहीं होती है, आपको लाइट देखनी है सब में, यानी कि पॉजिटिव थिंकिंग्स देखने की कोशिश करनी है, पॉजिटिव चीज़ें देखने की कोशिश करनी है। लेडी पॉशिया, देखो यहाँ पे ना हीलिंग के सबसे ज़्यादा आ रहे हैं messages. Do what you feel is right, आपको वही करना है जो सही लगता है आपको। An important lesson is in unfolding, definitely एक इंपॉर्टेंट लेसन अनफोल्ड होगा और डेफिनेटली uh, जो आर्क एंजल्स भी हैं आपके साथ हैं, एंजल्स साथ हैं आपके, ठीक है। सो इसीलिए ना आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। देखिए यहाँ से आर्क एंजल आपके साथ हैं, ठीक है, हार्ट चाक्रा ओपन करेंगे और हिलारियन भी आपके ना डिवाइन हीलिंग में आपकी हेल्प करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए पॉजिटिव रहिए, खुश रहिए और आगे बढ़ते रहिए। So guys this is your reading, I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।